नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल LPatel में। आज हम बात करेंगे स्टेम फ्लाई की। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में बात की थी गर्डल बीटल की, उसकी पूरी डिटेल यानी हमने कैसे काम करता है, क्या कंट्रोल है, क्या रिसर्च पेपर हमारे को बताते हैं। ऐसे कि ऐसे ही एक भयंकर प्रकोप जो कि हमारे यहाँ सोयाबीन में लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुँचा रहा है, उसकी भी हम बात करेंगे। इसे कहते हैं स्टेम फ्लाई। कुछ लोग तना मक्खी कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि ये कीड़ा है जो कि तने के अंदर लगा होता है। तो ये सब एक ही है जिसकी डिटेल मैं आपको आज बताऊंगा। सबसे पहले हम बात करते हैं इसकी लाइफ साइकिल के बारे में, मतलब इसका जीवन काल कैसे रहता है। अगर हम स्टेम फ्लाई की बात करें तो इसका जो एक अडल्ट होता है ये आठ से बाईस दिन तक सर्वाइव करता है, मतलब जीता है। उसके बाद वो अंडे रखता है। और आपको एक बात पता होनी चाहिए कि जो इसकी फीमेल होती है, मतलब जो ये इसका मक्खा होता है जो काले कलर का आपको जैसे वीडियो में दिख रहा है, ये जो मक्खा होता है ये अपने जीवन काल में एक सौ इकहत्तर अंडे ऑन एन एवरेज रखता है। मतलब एक नॉर्मली मक्खा जो है एक सौ इकहत्तर अंडे तक रख देता है और हर एक अंडा जो है वो स्टेम के अंदर ही रखता है। इसका मतलब ये कि जिस क्षेत्र में इसका प्रकोप होता है वहाँ पर ये नुकसान के लगभग अगर माना जाए तो अस्सी से नब्बे फीसदी तक नुकसान कर देता है। इसका मतलब ये कि फसल चौपट कर देता है। अगर हम बात करें कि इसकी डिटेल कैसी है तो हम पहले इसकी लाइफ साइकिल समझते हैं, मतलब कैसे ये बनता है। तो हर कीड़े की चार स्टेज होती है, जिसमें होता है अडल्ट। अडल्ट मतलब जो आपको मक्खा सामने दिख रहा है, ये क्या करता है कि तने के अंदर छेद करता है और वहाँ पे रख देता है अंडा। जो अंडा होता है वो दो से चार दिन में फूट जाता है, उससे बनता है लार्वा। जो लार्वा होता है वो छः से बारह दिन तक स्टेम के अंदर खाना ग्रहण करता है। इसका मतलब ये कि जो आपके सोयाबीन है उसके अंदर जो जेलम होता है उसे ये खाता है। उसका जो मेन पार्ट होता है जिससे कि सब चीज़ों को वो ट्रांसफ़र करती है सोयाबीन, उसे ये खाते रहता है। तो छः से बारह दिन ये खाता है। उसके बाद बन जाता है पूपा। पूपा जो होता है वो कोई आपको नुकसान नहीं पहुंचाता, मतलब एक कवर के अंदर ये अंदर चला जाता है। और ये जो पूपा होता है इससे पाँच से उन्नीस दिन में आपका जो एडल्ट है वो बाहर निकल के उड़ जाता है। ऐसे करके इसकी प्रोसेस चलती है। तो जो साइंटिफिक रीज़न है, मतलब जो साइंस वाले लोग कहते हैं कि इसकी दो प्रकार की स्टेज बन सकती है। अगर जल्दी जल्दी सब काम हो रहे हैं, जैसे टेम्परेचर ज़्यादा है, प्रजनन स्पीड से हो रहा है, इनके क्लाइमेट सूटेबल है, तो ये प्रोसेस में इसे उन्नीस दिन लगते हैं। और अगर कभी इसकी प्रोसेस स्लो हो गई है, मतलब क्लाइमेट इनके सूटेबल नहीं है, फिर भी ये कोशिश कर रहे हैं जीने के लिए, तो इनको तैंतीस से पैंतीस दिन लगते हैं सर्वाइव करने के लिए। मतलब आप देख सकते हैं कि आपने सोयाबीन सोइंग की है तो आपको दो स्टेज पे इसे बचाना बहुत ज़रूरी है। पहला है उन्नीस दिन और दूसरा है 33 दिन। अगर आपने ये दो टाइम पे बचा लिया तो समझ लीजिए कि आप स्टेम फ्लाई से बच सकते हैं। ये तो हो गई इसकी लाइफ साइकिल। इसकी थोड़ी सी हम और डिटेल लेते हैं कि ये कैसे आया, कहाँ से आया और इसकी रिसर्च पता कैसे चली। तो सबसे पहले ये ब्राज़ील में आया और 2009 में ऑस्ट्रेलिया में इसने सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया। जब 2009 में ऑस्ट्रेलिया में पहुंचाया तो ऑस्ट्रेलिया वाले समझ नहीं पाए कि हुआ क्या है। फिर पता चला उन्हें कि ये एक स्टेम फ्लाई ऐसे ऐसे काम करती है। और इसका सबसे भीषण प्रकोप आया था 2012-13 में, वो भी ऑस्ट्रेलिया में आया था। वहाँ अगर देखा जाए तो 10,000 एकड़ के लगभग की सोयाबीन इसने पूरी चौपट कर दी थी। तब से ये हाईलाइटेड है, मतलब 2013 से इसकी सबसे ज़्यादा चर्चा चलती है। और इंडिया में जो है पिछले साल सबसे ज़्यादा इसका प्रकोप देखा गया। इसका मतलब ये कब? 2020 में। अब 2021 में भी सुनने को आ रहा है कि कहीं-कहीं पर स्टेम फ्लाई का प्रकोप है, तो हम इसकी पूरी डिटेल लेते हैं। अब इसे रिडक्शन करने के लिए साइंटिस्ट क्या कहते हैं उस बात को हम ध्यान देते हैं। तो जो रिसर्चर होते हैं उनका ये कहना है कि अगर आप इसको कंट्रोल करना है तो आप 22 दिन में और 38 दिन में दो कंसेक्यूटिव स्प्रे, मतलब लगातार स्प्रे, एक 22 दिन पे किया है और एक 38 दिन पे किया है, तो आप इसका काफ़ी अच्छा कंट्रोल ले सकते हैं। और आपको सुपीरियर कंट्रोल लेना है, इसका मतलब ये कि पूरी तरीके से इससे हमें बचाना है, तो आप एक 22 दिन में, दूसरा 38 दिन में और तीसरा 55 दिन में, ऐसे तीन स्प्रे करेंगे तो आपको जो रिजल्ट है वो काफ़ी ज़्यादा संतुष्टिजनक मिलेंगे। अब बात आती है कि दवाइयाँ तो बहुत सारी है, तो हम कौन सी दवाई पर ट्रस्ट करें। तो इसके लिए भी मैं आपको ये पीडीएफ दिखा रहा हूँ। इस पीडीएफ में 17 केमिकल लिए गए, मतलब 17 अलग-अलग पेस्टिसाइड लिए गए और उनके ऊपर टेस्ट किया गया कि किसका सबसे अच्छा रिजल्ट है स्टेम फ्लाई के ऊपर, दोनों ही प्रोसेस में, सीड ट्रीटमेंट में और अगर आप स्प्रे करते हैं तो स्प्रे में। तो हम बात करते हैं कि अगर हम सीड ट्रीटमेंट कर रहे हैं, हमारे यहाँ पर थायमेथिक्स तीस परसेंट एफ एस का काफ़ी ज़्यादा बोलबाला चल रहा है, सभी लोग सजेस्ट करते रहते हैं, तो क्या हमें भी करना चाहिए। तो अगर देखा जाए तो इसमें रैंक डिसाइड की गई है हर एक केमिकल की कि कौन से रैंक पे कौन सा आ रहा है। तो ये जो थायमेथेक्स है ये पाँचवें नंबर पर आता है। काफ़ी हैरानी की बात है कि हमारे इंडिया में सबसे ज़्यादा पॉपुलर इसी को ही किया जा रहा है, लेकिन इसकी कोई रैंक ही नहीं है। अब बात करते हैं कि अगर सीड ट्रीटमेंट करना है आपको तो कौन-कौन सी दवाई से आप कर सकते हैं। तो सोयाबीन में बेस्ट सीड ट्रीटमेंट कहा जा रहा है कि क्लोरेंट्रानिलीप्रोल, मतलब जो कोराजन के अंदर केमिकल आ रहा है उसका एसएल फॉर्म से अगर आप सीड ट्रीटमेंट करेंगे तो आपको सबसे अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और रिडक्शन परसेंटेज बताया गया है कि 90% तक ये रिड्यूस कर देता है। इसका मतलब ये कि काफ़ी अच्छे रिजल्ट है। जिन क्षेत्रों में ऐसा लग रहा है कि हमारे यहाँ स्टेम फ्लाई हर साल आता है, लोग क्लोरेंट्रानिलीप्रोल मतलब कोराजन के केमिकल से इसे बीज उपचारित करें तो आपको हंड्रेड फीसदी रिजल्ट मिलेंगे, ऐसा कंपनी के जो रिसर्च है उसका कहना है। दूसरा इसमें दिया गया है इमिडाक्लोप्रिड के साथ बायफेंथ्रिन का कॉम्बिनेशन। ये कॉम्बिनेशन भी हम बना सकते हैं हमारे यहाँ पर, और इसका भी एसएल फॉर्म जो है उसका मिक्सअप करने के बाद आपको जो रिजल्ट है वो लगभग अठहत्तर फीसदी मिलेंगे।
तीसरे नंबर पे है फिप्रोनिल, चौथे नंबर पे है इमिडाक्लोप्रिड अगर आप सिंगल डालते हैं तो, और पाँचवें नंबर पे है थायमेथेक्सॉम। इसका मतलब ये कि जिस चीज़ को हम सबसे ज़्यादा पॉपुलर समझ रहे थे वो इसमें सबसे पीछे रह गया। तो अगर आपको अब सीड ट्रीटमेंट करना है तो इमिडाक्लोप्रिड भी मिलता है और थायमेथेक्स भी मिलता है, तो आप इमिडाक्लोप्रिड पर जाएं, थायमेथेक्स को छोड़ दें। और अगर आपको फिप्रोनिल मिलता है तो आप फिप्रोनिल को भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। और जिनके यहाँ पर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँच रहा है वो लोग जो है क्लोरेंट्रानिलिप्रोल मतलब जो कोराजन का केमिकल है उसका उपयोग करें, जिससे कि उनको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। हालांकि थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा वो आपको, लेकिन अगर आपको हर साल समस्या आ रही है तो बचने के लिए आप इसको ट्राई कर सकते हैं, क्योंकि 90% रिडक्शन दिया गया है, इसका मतलब ये कि आपको फ़ायदा होगा। दूसरी बात करते हैं कि अगर हमें स्प्रे करना है, हमने अभी सीड ट्रीटमेंट नहीं किया है लेकिन हमें स्प्रे करना है और स्प्रे करके हमारी सोयाबीन को बचाना है, तो उसके लिए जो टाइम दिए गए हैं वो है बाईस दिन पे और अड़तीस दिन पे। और तीसरा, अगर आपके यहाँ पर भयंकर ज़्यादा प्रकोप है तो पचपन दिन पे भी आपको स्प्रे करना होगा। अब हम बात करते हैं कि इसमें सबसे अच्छा रिजल्ट किसका आया, तो यहाँ पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड न्यूज़ मिलेगी, जितना हम सोचते हैं उससे काफ़ी अलग चीज़ें होती है। इसके अंदर देखा गया है कि जो थायमेथेक्स और लेमडा साइलोथ्रिन का कॉम्बिनेशन जो है उसका जो रिडक्शन परसेंटेज दिया गया है वो बासठ दशमलव पचास परसेंट दिया गया है, और उतना का ही उतना क्लोरोपरीफास जो 20 परसेंट ईसी आता है उसका दिया गया है। टीका वाले लोग कहते हैं, जो सिजेंटा वाले लोग कहते हैं कि हमारी जो दवाई है इससे स्टेम फ्लाई कंट्रोल होता है, तो वो कंपनी डोज पर भी आप डालते हैं तो मात्र साठ से बासठ फीसदी आप कंट्रोल कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आप कंट्रोल नहीं कर पाते। इसका मतलब ये कि 10 प्लांट है तो उसमें से 4 पर आपके यहाँ पर भी लग जाएगा और बचे 6 को आप बचा सकते हो। तो ये प्रोसेस काफ़ी शॉक्ड न्यूज़ है, क्योंकि वो तो लेवल क्लेम लेके रखे हैं कि हम तो पूरा रिडक्शन कर देते हैं, थायमेथेक्स और लेमडा साइलोथ्रिन मिलाओ तो आप एक नंबर रिजल्ट आपको मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दूसरा जो सबसे अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा स्टेम फ्लाई के ऊपर, उसमें आप थायोडिकार्ब को ले सकते हैं। उसका अगर हम रिडक्शन परसेंटेज देखें तो 58% मतलब अट्ठावन फीसदी उसका रिडक्शन दिया गया है। वहीं तीसरे नंबर पे जो है दो अलग-अलग केमिकल्स हैं जिनके बराबर रिडक्शन आया है, जिसमें बायोफेंथ्रिन का है चौवन दशमलव सत्रह परसेंट और चौवन दशमलव सत्रह परसेंट जो सोलोमन आती है जिसके अंदर इमिडाक्लोप्रिड के साथ बीटा साइलोथ्रिन आता है उसका भी रिडक्शन दिया गया है। इसका मतलब ये कि आपको दो ऑप्शन दिख रहे हैं, आपको एलिका का स्प्रे करना है और सोलोमन का स्प्रे करना है। स्टेम फ्लाई के रिडक्शन के लिए आप तो अलिका को प्रेफर कर सकते हैं, यहाँ से ये चीज़ क्लियर होती है।
और आपके क्षेत्र में ज़्यादा अटैक दिख रहा है तो आप थायमेथेक्सॉम के साथ में क्लोरोपाइरीफॉस का उपयोग करेंगे तो हो सकता है कि आपको और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। अब बात आती है कि ये सब तो दवाइयाँ हो गई, इनसे हम कंट्रोल कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि आप कौन से केमिकल से किस प्रकार इसे कंट्रोल कर सकते हैं। वैसे जब ऊँग जाती है उसके बाद अगर कंट्रोल करने की हम मात्रा देखें तो काफ़ी ज़्यादा कम दी गई है, इसका मतलब ये कि रिडक्शन उतना विशेष है नहीं। इसी के साथ मैंने एक पीडीएफ पढ़ी थी जिसमें ब्राज़ील की रिसर्च है, उसमें ये बताया गया था कि अगर आपकी रेजिस्टेंस वैरायटी है तो आपको ज़्यादा फ़ायदे मिलते हैं इन सभी चीज़ों को डालने के। उसी के साथ में अगर आपके क्षेत्र में बीमारी लगती है तो आप रेजिस्टेंस वैरायटी को प्रेफर करें। तो यही सब कुछ था जो कि मैंने अभी तक पढ़ पाया हूँ स्टेम फ्लाई के बारे में। अगर मेरे को और डिटेल मिलती है तो आपको ऐसे ही वीडियो में मिलती रहेगी। बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।